हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको Old Man and the Gun ये एक true story explain करने वाला हूँ ये 2018 की Hollywood movie है ये movie best है for a stucker पर ये एक चोर था और इसने पूरे life में सिर्फ चोरी ही की थी ये 18 बार जेल से फरार हो चुका था ये बहुत interesting story है तो चले इसे explain करना start करते है movie start होती है और हमें एक old man bank में आतवा दिखता है वहाँ जो counter वाली होती है उसे counter में जो सब पैसे होते है ये सब उसे दे देती है इसके बाद शान्दी से उस bank से चला जाता है कार में बैटता है और वहाँ से फरार हो जाता है यही forest टा घर है इसने अभी अभी चोरी की है इसके बाद headphones होते है उसे अब police क्या क्या कर रही है ये सब सुना ही देता है पुलिस का radio पुरा इसे यहां सुना ही देता है पुलिस को जिस गाड़ी पर शागता है वो गाड़ी भी ये change कर लेता है अलग गाड़ी में चलने लग जाता है आगे चलकर इसे पता चलता है कि जिस कार में हो है इसे बारे में पुलिस को पता चल चुका है ये फिर जब highway स जा रहा होता है तो वहाँ उसे एक और रोड साइड पर उसकी गाड़ी खराव हुई है यह उसे दिखता है वो फिर यह गाड़ी रोक लेता है पुलिस अगर गाड़ी को फाइंड करेगी तो वो चलती गाड़ी को फाइंड करेगी यहां रुका हुआ है तो इस पर कोई शक करेगा इसलिए रुखता है इस औरत के पास आकर कहता है यह क्या तुम्हें कुछ हेल्फ चाहिए यह थी कि मेरा इंजिन खड़ाव हो चुका है फोरेस्स में देखता है उससे कुछ चौफे देकना सब्पराइस हो जाता है यह ःसने लगजाती है जोक करें उती है फोरेस्स एक्कशल में चोर है तो इससे बहुत ही अमूइजिंग लगता है फोरीस्स जब которой उसका नाम जानता है तो उससे कहता है ये नाम तुमें बहुत ही सूट करता है इसके बाद ये एक रेश्टोरन में आयो हुए में दिखते है जोल उसके बारे में और भी बाते कहती है उसके पास एक बड़ा साहूस है जिसमें उसके पास थ्री होसेस है Forrest कहता है कि मेरी इच्छा है कभी मुझे भी हॉस राइड करने है Forrest ने जोल को कहा हुटा है कि बढ़ कर लिख कर उसे दे देती है Forrest भी पेन लेता है और वो रॉबर ही करता है इसला वो कार्ड बाओर पर लिख देता है जूल पर इस पर बिलियू नहीं होता, वो कहती है कि अगर तुम सच मुच में सब काम करे होगे, तो मुझे ये प्रूफ करकर दिखाओ और इस कहता है मैं प्रूफ तो कर सकता हूँ, पर मुझे करना नहीं है जूल को बिलियू हो जाता है, कि ये जो सब कह रहा है, ये सब जोट कह रहा है वो उसे बुछती है कि क्यूं नहीं तुम प्रूफ कर सकते है ये कहता है कि यहाँ, इस रेस्टोर में कुछ प्रूफ करना, ये मेरा स्टाइल नहीं है ये फिर कहता है कि जिस जगा मुझे रॉबरी करने होती है वहां 3-4 दिन पहले में जाकर आता हूँ मुझे किस औरत से या आदमी से पैसे लेने है इसका मैं पूरा स्टडी करता हूँ इसके बाद 3-4 दिन मैं उस पर नज़र रखता हूँ और फिर जब मुझे लगता है कि आप राइट मुमेंट है तब मैं अंदर जाता हूँ और सब पैसे ले कराता हूँ वहाँ जनरेल लड़की ही होती है मैं उसे कहता हूँ कि बहुत ही शांतर हो मैं नहीं चाहता है कि तुम हर्ट हो जाओ फिर मैं उसे पेर से कहता हूँ, इमें तुम्हें है पसंद करने लगाओ मैं तुम्हारे पेर में भी बढ़ सकता हूँ मैं उसे फ्लर्ट करता हूँ और वो भी जारा कमफर्टेबल होती है और सब पैसे मुझे दे दिती है इसके बाद वहाँ से निकल जाता हु चुल इस पर थोड़ा भी विलिव नहीं करती forest भी कहता है, यह मैं मज़ा की कर रहा था इसके बाद हमें direct to John Hunt दिखाये जाता है यह जो time period चल रहा है, 1981 का चल रहा है यहाँ और एक robbery forest नहीं की है जो robbery हुई थी, उसके वो सब details ले ले लेते और यह फिर से station पर आजाते है आज John का 40th बड़े होता है तो उसके सब colleagues इसको celebrate करते है यह जब सुबा अगर आता है तब हमें इसकी family दीखती है इसके एक wife होती है, उसके दो बच्चे होते है इसका birthday यह सुबा आज मनाने वाले होते है इसके लिए अच्छे सा cake वेगरा उनने लाय होता है यह एक अच्छे सी happy family होती है नेक्स दिन अपने बच्चों को लेकर hunt एक bank में आता है उसके बच्चों का ही bank में कुछ काम होता है इसलों उनको वो लेकर आय होता है अब हमें दिखता है कि forest दो और बुड़े लोगों के साथ है यह जो थी यह पूरी team थी नहीं कि यह दो बुड़े लोग और forest यह दिनों मिलकर यह bank लुटते थे forest के जो friends थे कुछ बड़ा करना हो तो उसे help करते थे वरना वो information वेगरा निकालते थे अब हमें दिखता है कि hunt जिस bank में आया हुआ है वह फौरेस्ट टकर आया है फौरेस्ट फिर अंदर जाता है manager से वो बात करता है manager को वो गन दिखाता है manager को कहता है है कि तुमहें अब बहुती शांध रहने उसे एक bag देता है और उस bag में सब पैसे उसे रखने के लिए कहता है हंट बैंक में होता है पर टकर को मैनेजर सब पैसे निकाल कर शान्दी से दे देता है किसी को कुछ पता भी ने चलता जब टकर बाहर आता है और निकल जाता है तब मैनेजर डोर बन कर लेता है अब हंट को बता चलता है कि यहां रॉबरी हुई है सब पूलिस ओफिसर्स विगरा सब वहाँ आते हैं और हंट का बहुत ही मज़ाक उड़ाया जाता है वो ही था पर वो रॉबर को स्पॉट नहीं कर बाया रात में हंट अपने वाइफ के साथ निउस देख रहा होता है निउस पर इस रॉबरी के मारे में घूज भी नहीं होता यानि कि लोगों को इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता हंट की वाइफ उसे मोटिवेट करती है और कहीती है कि तुम उससे पकड़ लोगे तुमें इससे फरक पड़ता है और एक ना एक दिन तुम इससे पकड़ी लोगे अब हमें इसके बाद जोल और फोरेस्ट मिल रहे है यह दिखता है यह उनके पहली ओफिशल डेट होती है जोल उससे पुछती है कि तुमारे सेल्स का बिजनस कैसा चल रहा है यह कहता है कि मैं रीजन का टॉप फाइव सेल्स मैं हो जोल बोलती है कि मैं तुमारे एक भी वर्ड पर विलिव नहीं करती है जब पहली बार मिले थे तो टकर के एर में हेड़फोन्स थे यह पूछती है तुमारे हेरिंग एड कहा है डगर प्रिटेंड करता है कि उसे कुछ सुनाय नहीं दे रहा यह दोनों फिर हसने लग जाते है डिटेक्टिव हंट अब इन्वेस्टेशन स्टार्ट कर देता है थोड़ी सी फाइस निकालता है सिमिलर जो रॉबरीस होती है इनको ट्रैक करता है एक एसी केस उसे मिल जाती है और वहाँ का जो शेरिफ होता है उसे वो कॉल करकर जब इस बारे में बोलता है तो शेरिफ कहता है कि मेरे वाइफ की एक फ्रेंड थी उसने में यह ही पता है था कि इसे टाइप की एक रॉबरी हुई थी अब यहां हंड को पता चलता है कि फॉरेस्ट ने इस तरह की बहुत सारे robberies की है, यह अब इसके पिछे लग जाता है, बहुत सारे files वगर निकालता है, इसे फिर पता चलता है कि पूरे 2 साल में, इसने 93 robberies की है, हंड हाथ दो कर अब Forrest की बिच्छे लगा हुआ है हमें Forrest वार एक बैंक में आया हुआ दिखता है वो एक लड़की हुथी है जिसको जाकर कहता है कि सब पैसे अब मुझे देदो उसे कुछ भी आवाज करने के लिए ना कह रहा हुता है ये वैसे देते देते रोने लग जाती है Forrest कहता है कि प्लीज रो मत क्यों तुम रो रही हो ये लड़की कहती है कि आज मेरा पहला दिन है Forrest कहता है कि हर एक चीज का पहला दिन तो होना ही चाहिए वो एक अच्छा जॉब करी है ये कहकर उसे वहाँ से चला जाता है हमें देखता है कि बहुत सारी investigation हंट करता है जाहाभी robbery हुई होती है तो उन लोगों से वो मिलता है ये सब लोग कहती कि Forrest जो था वही gentleman था वो बहुत ही polite था और बहुत ही अच्छा आद्मी था जो अभी अभी bank के lady थी वो इसे कहती है कि वो बहुत ही मुझे खुश लग रहा था वो मैं दिखता है कि जूल के घर पर Forrest आया हुआ है जूल के बहुत ही बड़ी land होती है और वहाँ बड़ा सा घर होता है जो कर्जा उस पर bank का है यह भी चुकता हो सकता है इसके जो बच्चे है यह उसे यही कहते रहते है जूल यह मानने नहीं वाली होती है उसे यहां रहना अच्छा लगता है यह बोलती है इपर बच्चों को मैं कहती हूँ कि वो यहां आकर रहे है वो मुझे help कर सकते है जूल फिर Forrest से बुछती है कि का तुमने कभी शादी की है Forrest कहता है कि मैं जब यंग था तो मैंने शादी की थी उसके बच्चों के बारे में बुछती है Forrest कहता है कि मैंसे बच्चे विकरा कोई भी नहीं है अब नेकसी में दिखता है कि Forrest जिस जगा पर स्टोरी करता है तो वो सब हंड ने अब जान ली होती है वो उसमें एक पैटन क्रेट कर रहा होता है अब मैं फिर से Forrest रॉबरी करने वाला है ये दिखता है एक बड़ी से बैंक होती है जिसमें वो अब रॉबरी करने वाला होता है उसके जो सब फ्रेंड्स होते है ये इस पर नज़र रख रहे होते है अब Forrest और उसके दो फ्रेंड्स ये मिलकर अब सिर्फ बैंक ही नहीं लूटने वाले होते है तो उसमें का जो फोल्ट होता है उसमें बहुत सारा सोना वेकरा होता है ये सब वो लूटने वाले होते है इन सब को डाउट हो रहा होता है कि क्या है ये सचमुश में ये कर पाएंगे Forrest कहता है कि हाँ ये मैं कर सकता हूँ उसमें से एक फ्रेंड्स कहता है तो देखता है कि Hunt की interview चल रही है ये interview जे ये robbery के बारे में ही है Forrest इसमें बहुत interested हो जाता है अब हमें directly robbery हो चुकी है ये दिखाई देता है इस bank की जो manager थी इसे बात कर रहा होता है ये robbery ज़रा unsuccessful हो चुकी है बहुत सारे पैसे वही पड़े हुए होते है इस bank का जो guard था ये Forrest रो इसके friend की बीचे भागा था इसने दूग गोलिया चलाई थी हमें दिखता है कि Forrest के friend को ये गोली लग गई होती है Forrest का friend कहता है कि हमने एक पुरा काम करी लिया था थोड़े से के लिए गड़बढ हो गई Forrest बोलता है कि हमने वैसे भी अच्छे से किया है उसके डिक्के में बहुत जारे पैसे और गोल्ड भी हमें दिखता है अब Nixon में हम दिखते है कि Hunt ने Forrest के अबाउट बहुत जारी information निकल वाली है वो एक बहुत ही अच्छा काम करा है और अब Bureau को यह पता चल चुका है यानि कि FBI FBI भी A Forrest को ढूणना चाती है कि Hunt के पास आती है और खेती है कि तुमने जो सब काम किया है यह सब की details मुझे दे दो हम अच्छे से इसे ढूण सकते हैं Hunt को यह अच्छा नहीं लगता Hunt कहता है कि मैंने उसे अल्मोस ढूणनी लिया है और लास्ट में तुम उसे बस्ट करोगे यह उसे अच्छा नहीं लगता पर हमें पता है कि जैसे यह FBI है तो FBI से कोई ना नहीं कह सकता यह कैस FBI के पास आ जाती है Hunt के बच्चों को जब पता चलता है कि Hunt से केस अब चली गई है तो उसके बच्चे उसे समझाने के लिए कहते है कि जो FBI के लोग है यह भी यहीं चाहते है कि Forest पकड़ा जाए तो इसमें कुछ गलत नहीं है Nixon में Hunt पूली स्टेशन पे होता है उसके mail में उसे एक फोटो मिलता है यह Forest टकर का फोटो होता है Forest इसके साथ खेल खेलना चाहता है तो उसका यह यंग फोटो उसने उसे भीज़ दिया होता है Nixon में हमें Forest जूल के पास आयो हुआ दिखता है जूल हॉस राइट कर रहे होती है जूल फिर इसे खेल थी कि मेरे पच्चे और मेरी पती था मेरे जो family थी यह perfect थी और at least मुझे perfect लगती थी मुझे लगा था कि मैं बहुत ही खुश हूँ पर जो time था यहां खे चलता गया और मुझे लगता गया कि मुझे जो सब चीज़े करनी थी यह सब रह गई है मेरे पती की जब डेथ हो गई तब मुझे लगा कि मुझे जो सब चीज़े करनी है वो अब मुझे करना स्टार्ट कर देना चाहिए हर बार जब मैं door close कर दी थी तब मुझे लगता था कि मेरे life के door close हो रहा है इसलिए अब मैं सही से जीना चाहती हूँ फोरेस्ट कहता है कि कभी भी मुझे लगता है कि door close हो गया है तो वो window को में तोड़ देता हूँ और वहाँ से भाहर निकल जाता हूँ और जिस तरह से life जीता है इस बारे में कहर रहा होता है फोरेस्ट कहता है कि 10 साल का फोरेस्ट अगर मुझे देखेगा और वह जब प्राउट होगा तो भी मुझे लगता है कि मैं साइट रेक पर हूँ जूल कहती है कि क्या वो तुम पर प्राउट है कहता है कि दिन बाद दिन वो close आता जा रहा है फोरेस्ट अपने काम से बहुत ही खुश होता है उसे कभी भी कोई भी गम नहीं होता अब नेकसिन में हम देखते है कि फोरेस्ट बैंक में आया हुआ है पर इस बार ये बैंक को लूटने नहीं वाला होता जूल पर जो भी सब कर्जा है यह वो पे करने वाला है फॉरेस ने अपनी फोटो हुझे पेज़ी थी तो इसकी फैमिली ट्रैक करते-करते फॉरेस की एक बेटी भी है उसके पास वो आ चुका है फॉरेस की बेटी एक मीडल ही जूमन है और इसका बेटा भी है हंड जब इसे फॉरेस के बारे में पुछता है तो कहीं थी कभी मैंन अलग अलग स्टोरीज वो हमें सुनाती थी जब हम 15 साल के थे तब फॉरेस्ट जेल से बाहर आने वाला था मेरी मदर को लगा कि वो मिलने के लिए आ सकता है तो इसलिए सच सच सब कुछ मुझे उसने बता दिया था फॉरेस्ट को बेटी को फॉरेस्ट से कुछ भी लेना देना नहीं चाहिए होता वो कहती है कि अगर वो पकड़ा भी गया तो मैं उसकी as a relative उसे लेने नहीं आने आने वाली हन कहता है कि तुम्हें कोई भी जरूत नहीं पड़ेगी इसके बाद हम देखते है कि फॉरेस्ट और जोल एक जगा पर शॉपिंग करने के लिए आये हुए होते है फॉरेस्ट जोल के लिए एक बैंगल ले रहा होता है यह बैंगल जब वो देखते है तो जोल को एक बहुत ही पसना आता है Forest इस तोर के बारे में सब कुछ जान रहा होता है जब राइट मुवमेंट आता है तो जूल को बाहर लेकर आता है यह जो बैंगल है, यह इसने चोरी किये है जूल इस पर हसने लग जाती है और इसे गलत लगता है यह फिर वापस आती है और Forrest को उसके लिए बाय करने के लिए के दिया नेक सिन में हम देखते है कि Hunt अब Forrest के लॉयर के पास आ चुका है Forrest जब जब ज़रा यंग था तब उसी इस लॉयर ने रिप्रिजेंट किया था इस लॉयर को Forrest के बारे में बात करना बहुत ही अच्छा लगता है इसे लगता है कि Forrest बहुत ही इंटरस्टिंग आदमी है वो जब से 13 साल का था तब से वो चोरी कर रहा है इसके बाद 18 जेल तोड़ कर ये निकल चुका है एक बार तो वो आइलन में था उसने एक छोटी सी बोट बनाई थी और उस बोट पर वो बहाँ से भाग गया था ये लॉयर कहता है कि उसके लाइफ के बहुत जारे स्टोरिज उसने मुझे बताई है ये जो उसने सब रॉबरीज वगरा सब कुछ की है तो इसमें उसने कभी भी गन नहीं चलाई उसके पास गंदो थी पर कभी उसने चलाई नहीं है आज तक किसी को भी उसने हट नहीं किया है लॉयर कहता है कि जब मैं उससे बात कर रहा था तो मुझे लगा कि वो अपने काम से बहुत ही प्यार करता है मैंने उसे बुचा कि अगर तुम्हें रोजी रोटी नहीं कमानी है तो तुम कुछ अलग काम कर सकते हो फोरेश ने मुझे कहा कि मुझे सिर्व जीने के लिए काम नहीं करना मुझे सच मुश में ये जो लाइफ है ये अच्छी तरीके से जीनी है वो जब चौरी करता है तब उसे अलाइव महसूस होता है हंट अपने घर अपनी वाइफ के पास आता है तो वो कहता है कि मैंने उसे अप ढूण लिया है वो क्या है किस तरह का आदमी है ये मुझे पता चल चुका है इसके वाइफ कहती है तुम उसे जरूर ढून लोंगे आज हन का ज़रा मूड अच्छा होता है वो अपने वाइफ को लेकर कही डिनर के लिए बाहर जाना चाता है वो फिर दोने एक रेस्टोरन में आ चाते है यही में दिखता है कि वहाँ फॉरेस्ट भी आ चुका है जब हन टोयरेट किल जाता है तो फॉरेस्ट उसके पीछे पीचे भीचा जाता है मैं तो तुमें पेचानता हूँ मैंने तुम्हें टिवी पर देखा था वो उसे बुछता है कि क्या तुम उसे ढूंड रहे हो हंड कहता है कि मैं close हूँ forest फिर हंड की अच्छे सी color लगाता है वो कहता है कि अगर तुम शाप दिखोगे तो तुम life में बहुत ही तरकी कर सकते हो लोग को लगता है कि तुम जो कर रहे हो यह तुम सही कर रहे हो अगर तुम जो कर रहे हो उसके बारे में तुमें clue भी नहीं होगा तब ही लगता है कि तुम बहुत ही confident हो हंड को मौलब होता है कि यह forest है यह से कहता है कि मुझे पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ और उसका नाम भी हो लेता है Forrest सिर्फ वहाँ से चला जाता है और Hunt उसका पीछा नहीं करता उसे सिर्फ उसके बारे में information निकलवानी थी Forrest जो है किसी को hurt नहीं करता तो उसे इससे ज़्यादा कुछ problem नहीं है इस case को अब वो छोड़ कर आगे अपने life में बढ़ सकता है जूल और Forrest जब घर आ रहे होते हैं तो Forrest कुछ रहने के लिए बाहर निकलता है जूल उसकी गाड़ी में एक गन देखती है उसे अब थोड़ा-थोड़ा भिली होने लग जाता है कि जो Forrest कह रहा था यह सही कह रहा था वो सचमुच में रोबर हो सकता है जूल जब घर पर आती है तो एकसेप्ट करने के लिए रेडी नहीं होती उसे अब Forrest से पैर हो चुका होता है Forrest ने उसे घर पर छोड़ दिया होता है जूल अंदर चले जाती है पर थोड़ी देर बाद वापस आकर Forrest फिर से उसकी डोर पर खटकटाता है ये दोनों एक दूसरे को किस करते है उसके पास Forrest वहाँ से चला जाता है इसके बाद हम देखते हैं कि एक राद अपने Friend को मिलने के लिए Forrest आता है तब ही उसकी Friend के पास बहुत सारे पुलिस आया हुए होते है ये सब अब Forrest को अरेस्ट करने के लिए यहा होते है तो आप Forrest से मिलने के लिए आता है Forrest एक Robbery पर उसके लिए एक Note छोड़ कर गया था ये Note वो उसे वापस कर देता है इसके बाद हम देखते हैं कि Forrest जेल में है और उसे मिलने के लिए Jewel आई हुई है Jewel उसे कहती है कि वो बहुत सारे Questions मुझे पूछ रहे थे वो मुझे से पूछ रहे थे कि क्या मैं तुम्हें जानती हूँ मैंने उनसे अपकोस नहीं कहा था Forrest फिर उसे एक कागड़ देता है इस पर सब डेट सेगरा लिखे होती है और डिस्क्रिप्शन होता है जिस जिस जेल से वो छोड़ कर बाहर निकला था इस सब के नाम उस पर लिखे होती है इस पर और एक नंबर बना होता है तो जूल से बुझती है कि ये क्या है ये क्यों ब्लैंक है Forrest कहता है कि best में last के लिए बचा कर रखना चाहता हूँ क्याने कि ये जेल भी वो तोड़ कर जा सकता है जूल से कहती है कि इस बार ऐसा मत करो इस बार तुम यही रहो किस-किस तरह से वो फरार हुआ था यह सब हमें दिखता है एक बार वो खेड़के से बाहर निकल गया था एक बार जब वो जेल में था एक बार लॉंड्री में और एक बार बोट से इस तरह से अलग-अलग तरीके से वो जेल से निकल जाता था अब हमें दिखता है कि फॉरेस्ट की जो सजा है वो अब खतम हो चुकी है उसे लेने के लिए जूल आती है जूल उसे अपने घर पर लेकर आती है उसे कहती है कि जितनी भी टाइम तो तुम्हीं यहा रहना है तुम्हीं यहा रहने में कोई भी प्रॉल्म नहीं है फॉरेस्ट जूल के घर में एक साइन देखता है जिसने एक घर बनवाय है यह उसकी साइन होती है जिस तरह से आर्टिस्ट अपनी लेगसी छोड़ कर गया है उसी तरह से फॉरेस्ट भी अपनी लेगसी छोड़ कर जा सकता है वो जो काम करता है यह उसे पसन आता है जूल के साथ वो एक अच्छी लाइफस्टाइल जी सकता है जूल और वो मूविस में जाते है उसी दिन Forrest चार रॉबरिस करता है इसके बाद वो पकड़ा गया था जिस बुलिस ने उसे पकड़ा था तो उनसे जब पूछा गया तो Forrest के साथ था तो उन्होंने बताया था कि जब वो पकड़ा गया था तो उसके फेस पस स्माइल थी यानि कि जब वो पकड़ा गया था तो बहुत ही खुश था क्योंकि अभी अभी उसने सक्सेसफूल रॉबरिस की थी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाऊगा तो प्लीस इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं इस तरह से बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहे तो तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेए और बेल नोटिफेशन आइकउन बे दवाना मत भूलें यानि कि आपको सब मुवीज मिलती रहे वेसे मिलेंगे एक नहीं मुवी के साथ सब तक के लिए थाइंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे